Hello friends, healthy recipes में आपका स्वागत है आज हम whole wheat brownie बनाने जा रहे हैं ये बहुत ही healthy है इसमें हमने banana का यूज किया है peanut butter का यूज किया है और साथ में whole wheat flour का यूज किया है ये बहुत ही tasty भी बन दिया और fuzzy भी है ये देखिए इसका texture तो अब हम whole wheat brownie बनाना शुरू करते हैं So let's start इसके लिए हमने ये 2 bananas ले लिए है 3 4th cup sugar है 3 4th cup wheat flour है 1 3rd cup butter है, melted butter और इसको हम grams करें हैं कहीं तो 50 gram है और 1 4th cup cocoa powder है 1 pinch salt 1 teaspoon vanilla essence 1 4 teaspoon baking powder और ये थोड़ा सा peanut butter ले लिया है सबसे पहले हम mixing jar लेंगे और ये 2 bananas को हम cut करके इसमें डाल लेंगे ये हमने इसमें bananas डाल दिये हैं अभी हम ये 3 4th cup चो sugar लिया है ये भी हम इसमें डाल देंगे हम इसको mixing jar में कर रहे हैं आप चाहें तो बाउल में भी सीधे डाल के फोप के साथ कर देंगे और साथ में powdered sugar डाल देंगे अब हम इसको mixing में गुमा लेते हैं अब हमने इसको mixing में अच्छे से paste बना ली है ये देखे अब इसको हम बाउल में निकाल देंगे बनाना और शूगर को जो हमने paste बनाई है अब इसमें हम ये वीट फ्लार कोको पाउडर सॉल्ट वेनिला एसेंस बेकिंग पाउडर और ये साथ में बटर अब इसको हम cut and fold method से mix करेंगे पीनिट बटर हम बीच में एड नहीं करेंगे ये देखिए बेटर रेड़ी हो गया है अब हमने ये ब्रेड पैन लिया हुआ है ब्रेड कंटेनर इसको हम ग्रीस कर देंगे आप चाहें तो बटर से ग्रीस कर लें घी से ग्रीस कर लें वेजिटेबल ओयल से ग्रीस कर लें कर दो दो एक लेड़ी है अब इसको थोड़ा सा टैप करेंगे और ये पीनट बटर हम ये पीनट बटर भी हमारा होमेट बटर है अब हम एक टुथ पिक लेंगे इसको हमने थोड़ा सा पोप के साथ ऐसे ही फैला दिया तुथ पिक के साथ आप चाहें तो स्पून के साथ भी कर सकते हैं अब इसको थोड़ा टैप करेंगे अब हम इसको बेक करने के लिए रख देंगे आप चाहें तो गैस पे भी कर सकते हैं और ओटीजी में भी कर सकते हैं हम इसको ओटीजी में बना रहे हैं और ओटीजी को हमने प्रीहेट के लिए लगा दिया है तो इसको अब हम 150 डिगरी पे 45 मिनट्स पे लिए या 40 मिनट्स के लिए आपको चेक करना पड़ेगा बेक करने के लिए रख देते हैं ब्राउनी बेक हो गई है अब हम इसको चेक कर लेते हैं यह देखिए इतम क्लीन है इसका मतलग यह बेक हो चुकी है ब्राउनी को बेक होने में 45 मिनट्स लगी है बाकि सब के OTG का टेंप्रेचर और टाइमिंग दोनों वेरी करता है अब हम इसको थोड़ा शिंडा होने देंगे अब यह ब्राउनी शिंडी हो गई है अब इसको साइड से निकाल लेंगे पहले एकदम क्लीन आया है अब हम इसे कट कर लेते हैं यह देखे अब ब्राउनी बहुत ही सॉफ्ट बनी है अब हम ब्राउनी को सब करते हैं इसके लिए हमने ब्राउनी ली इसको ऐसे भी सब किया जा सकता है और इसको आइसक्रीम के साथ भी सब किया जाता है उसके उपर हमने वैनील आइस क्रीम डाली उसके उपर चोको चैस या फिर यह हमने ब्राउनी ली ली इसके उपर हम बैनील आइस क्रीम और इसके उपर चॉक्रेट सिर्फ नहीं देखें ब्राउनी रेडी हो गई है यह बहुत ही हल्दी बनी है और यह टेस्ट भी इसका बहुत अच्छा लोता है अब आप इसको ऐसे भी सफ कर सकते हैं और आईस क्रीम के साथ भी सफ कर सकते हैं यह दोनो तरह से ही टेस्टी होती है अब आप यह ब्राउनी बनाईए, खाईए और इंजोई करिए और यदि आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेर, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करिए